हाँ तो दोस्टे इस वीडियो के अंदर हम केником फिंटेक के आईप्यों के बारे में बात करेंगे और जानेंगे क्या आपको इस आईप्यों के अंदर अपलाए करना चाहिए या नहीं चली शुरू करते हैं तो दिखिए सब्सक्राइब हम यह जानेंगे कि यह company क्या काम करती है तो दिखिए जो company है 2017 में यह company start हुई है तो दिखिए जो company यह company financial services provide करवाने का काम करती है तो mainly अगर आप देखोगे अगर आप बहुत time से अगर यानि कि 4-5 साल से अगर आप IPO में applications लगा रहे हो तो आपन आपने इसी की website पे जाके देखा होगा अगर हम देखेंगे अगर इसी साल अगर हम इन्हों ने जो IPO इन्हों ने manage किये तो अगर आप देखोगे LST का जो इतना बड़ा IPO था वो इसी company ने manage किया था और इसका जो allotment status है वो आपने इनी की website पे जाके देखा होगा तो इसके अगर हम देखेंगे जो भी बड़े-बड़े IPO जोते हैं नॉर्मल अगर आप देखोगे 1000 करोड से बड़े-बड़े जो भी IPO होते वो नॉर्मल यह company ने manage किये हैं यहापर अगर हम देखेंगे तो ऐसा नहीं है कि यह company को manage करने का यह company काम करती है उसके अलावा अगर आप होगे तो बहुत चारे जो NCDs आते हैं यहाद कि जो non-convertible debentures आते हैं तो उसे भी यह company manage करने का काम करती है अगर हम देखेंगे तो अभी लगबग 301 funds को यह company manage करने का काम करती है और लगबग अगर हम देखेंगे तो उसमें जो 192 asset managers हैं तो उनको यह company अभी service provide करवाने का काम कर रही है अगर हम देखेंगे तो इंडिया के अंदर अगर हम AMC के business पर अगर हम बात करेंगे तो इंडिया के अंदर सबसे बड़ी company यहापर हम यह investor solution providers के अंदर हमें यह company नजर आती है उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहापर यह अकेली 80 company है जो की जो mutual funds होते ह इसके अलावा कोई और ऐसी company नहीं है यहापर जो इन्वेस्टर सॉलुशन वाली जो service है यहापर प्रवाइड करवाती हुई mutual funds और इनको नजर आती हो उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यह company की अगर हम बात करेंगे तो यहापर जो central की जो record keeping होती है यानि की जो NPS व जो IPO जोगे रहते हैं जो एक तरीके से NCDs जोगे रहते हैं तो उससे related यहापर company का revenue आता है तो आपको एक बात समझनी चीए कि अगर LIC ने अभी IPO लेका ही तो उसके बात में अगर future में अगर LIC को right issue के form में अगर पैसा raise करना है तो वहाँ पे यह company LIC को help करती हुई नजर रहेगी तो पॉइंटे वीचे अगर आप देखोगे एक long term contract यहापर company के साथ में बनता है तो पॉइंटे वीचे अगर आप देखोगे अगर यह LIC को के dividend देना है तो वहाँ पर भी कमनी का role काफी अच्छा रहता है जो कि dividend सबको time पे पहुचना चीए तो पॉइंटे एक low operating cost वाला model हमें यहाँ पे नज़र आता है और यहाँ पे growth opportunities हमें यहाँ पे काफी ज़्यादा नज़र आती है अब अगर हम यहाँ पे objective की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे IPO से जितना भी पैसा है यहाँ पे सारा जो company के promoters है एक तरीके से private equity investor हमें यहाँ नज़र आते हैं तो सारा पैसा उन्नी के पास में जाने वाला है यहाँ पे कोई भी पैसा company के पास में नहीं जाने वाला है तो देखिए वैशे भी यहाँ पे company को को कोई capital के requirement नहीं है काफी low operating cost वाला business model हमें यहाँ पे नज़र आता है और company हमें काफी profitability में नज़र आती है अगर हम देखेंगे तो इस बार की profitability के अगर हम बात करेंगे तो लगबग 1500 क्रोड से भी ज़्यादा का net profit का number यहाँ पे company का यह पूरे financial year में हमें होता हुआ नज़र आ सकता है अब अगर हम company के financials के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखें financials से बहले यहाँ पे जो general Atlantic Singapore fund है यह company के promoters है यानि की जो पूरा company का stake है वो इनी के पास में हमें यहाँ नज़र आता है mainly अगर हम देखेंगे around 74% का stake और बाकी ठोड़े बहुत और investor से लेकिन यहाँ पे जो 500 करोड का जो company का offer for sale वो पूरा पैसा यहाँ पे इसी कमनी के पास में जाने वाला है अब अगर हम revenue की अगर हम बात करेंगे तो देखें यहाँ पे 164 करोड के लगबग company के revenue के number थे उसके बाद में अगर हम देखेंगे तो 455 करोड के लगबग यह number आया था फिर 486 करोड के लगबग आया था और उसके बाद अगर हम देखेंगे तो यह 6 महिने का number हमारे को य यहाँ पे profitability की भी अगर हम बात करेंगे तो 148 करोड के लगबग का net profit हमें यहाँ पे company का नजर आता है यानि कि almost अगर आप देखोगे 20% से भी ज़्यादा के net profit के margins पर यह company हमें काम करती हुई नजर आती है और अगर हम इस साल 6 महीने के company के revenue के numbers के अगर हम बात करेंगे तो लगबग 3.5 करोड के revenue कमनी ने already report कर लिया है त्योंकि indication दे रहा है कि लगबग 700 करोड से ज़्यादा revenue का number यह company का पूरे financial year में हो सकता है और जबकि इस बार अगर आप देखोगे तो इतने ज़्यादा IPOs भी हमें आते हुए नजर नहीं आए है और अगर हम 21-22 की अगर हम बात करेंगे तो काफी ज़्यादा IPOs थे तो इसकी वज़य से हम यह देख सकते है लेकिन फिर भी यहाँ पे कोई ज़्यादा revenue के नरमे fall देखने को नहीं मिला है और 85 करोड के लगबग का profit यहाँ पे यह company ने अभी दक 6 महीने में रिपोर्ट किया है जोकि indication दे रहा है कि लगबग 170 करोड के लगबग का revenue का नंबर करोड के लगबग कमनी की borrowing ती और अगर हम अभी देखेंगे तो यह नमर हमें 126 करोड के लगबग नजर आता है तो definitely अगर आप देखोगे तो borrowing से related मुझे लगता है यहाँ पे कमनी को कोई issues होंगे तो कि hardly यहाँ पे 11-12 करोड के लगबग का इंट्रेस कमनी को देना है और यहाँ पे कमनी net profit में 170 करोड के लगबग अगर यहाँ पे profit कमा रही है तो कहीन है कि वहाँ पे कमनी काफी well positioned हमें यहाँ पे नजर आती है अब अगर हम IPO के details के बारे में अगर हम बात करेंगे तो 19-30 को यह IPO में open होता हुआ नजर आएगा और 21 December को यह IPO में close होता हुआ नजर आएगा यहाँ पे 366 रुबीज पर share पे कमनी share दे रही है 40 shares का में यहाँ पे lot नजर आता है अब अगर हम यहाँ पे time table के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखे 26 को आपको पता चल जाएगा कि आपको lotment मिला है या नहीं अगर lotment नहीं मिलता है तो 27 December को आपको refund मिल जाएगा और अगर lotment मिलता है तो 28 December को आपके demand account में shares आ जाएगे और 29 December को यह company आपको list थोटी भी नजर आएगी तो देखे अगर हम valuation के parameters चे पहले अगर हम यहाँ पे कुछ ROE के numbers के अगर हम बात करेंगे देखे पिछले साल के basic पे around 29% का return on network हमें यापे company का नजर आता है अगर एक low operating cost वाले model पे अगर यह company काम कर रही है तो यहाँ पे आपका price to book value के उपर आपका ज्यादा focus नहीं होना चाहिए अगर हम normally IT companies चे अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पर profitability के उपर ज्यादा focus करते हैं कितना free cash flow यह company generate कर रही है हम उचके अपर वहाँ पर ज्यादा focus करने की कोशिश करते हैं और मेरे क्याल से यहाँ पर भी हमारा focus होई होना चाहिए वैसे यहाँ पर debt to equity 0.00 दिख रहा है लेकिन 0.00 नहीं है यहाँ पर लगबग 120 करोड के लगबग का debt हमें यहाँ पर company के books में नज़र आता है तो जो की मेरे क्याल से दिखा जा तो उच्छे pay अंडे में company को यहाँ पर कोई भी problem नहीं होगी तो दीके पिछले साल के अंडिंग्स के अशाब चगर हम दिखेंगे लगबग 39 के peer ratio पे company का IPO में आता हुआ नज़र आ रहा है तो मेरे क्याल से दिखा जाया तो valuation wise जांपर यह company अच्छी नज़र आती है और अगर हम growth wise जगर हम देखेंगे तो अभी हमारा market अगर पिछले एक साल से अगर हम देखेंगे तो इतना ज़्यादा IPO नहीं आए हैं लेकिन आने वाले एक साल में काफी ज़्यादा IPO हमें आते IPO नहीं आ रहा है लेकिन valuation wise जगर हम बात करेंगे तो कोई ज़्यादा महेंगे valuation पे भी कमनी का IPO में आता हुआ नज़र नहीं आ रहा है अब अगर हम यहापे minimum application के अगर हम बात करेंगे तो देखें retail category के अंदर आप एक lot की application लगाने के लिए cut-off price पे 14,640 रुपीज लगें अगर आपको small HR नहीं में अगर एक minimum application अगर आपको यहाँ पे लगानी है तो तो देखें के मेरे ख्याल चाके देखा जाया तो as the whole यहाँ पे company का IPO मुझे अच्छा नज़र आता है और अगर देखा जाया तो उसी टाइम पे यहाँ पे एक डो mainboard IPO हमें और open ओटे वे आते है तो कि वहाँ पे इतनी जादा liquidity market में जब listing होती है तो अगर कमनी की demand अच्छी होती है तो वहाँ पे listing gain पे जनरली 10-15% का जो gain होता है वह हमें बनता हुआ नज़र आता है तो इस point आवी से देखा जाया तो मेरे ख्याल से यह company as the whole अच्छी नज़र आती है मेरे ख्य यहाँ पे यह IPO को avoid करना चाहिए लेकर ना कि लॉंग टर्म बाइंड वी से अगर दिखा जाया 5-6 मैने के अगर आपकी holding capacity है तो आप मुझे definitely लगता है कि 15-20% के जो gain से यहाँ पे आपको इस company में बनते हुए नजर आएंगे तो दोस्तों मैं होब करता हूँ कि के आई-प क्योंकि बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा अगर आपकी कोई भी queries है आप comment कीजिए मैं जरूर आपके comment पर reply करूंगा ओके दोस्तों thank you have a nice day